यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, अकादमिक सत्र तेईस चौबीस में कक्षा एक से चार और कक्षा छः से सात हेतु समस्त शासकीय शासकीय मान्यता प्राप्त अशासकीय शालाएँ, अनुदान प्राप्त शालाएँ और डाइस कोड प्राप्त मदरसों में अर्धवार्षिक मूल्यांकन का आयोजन किया जाना है और इसके लिए पत्र के माध्यम से विस्तृत निर्देश हम सबको प्राप्त हो गए हैं। तो चलिए देखते हैं समय सारणी और निर्देशों को। साथियों, सबसे पहले देख लेते हैं अर्धवार्षिक परीक्षा मूल्यांकन तेईस चौबीस के लिए जो दिशा निर्देश प्राप्त हुए हैं उसके बारे में। ये पत्र rajyashikshakendra से जारी हुआ है तेरह नौ तेईस को और पत्र क्रमांक है सिक्स एट एट फोर। विषय है अर्धवार्षिक मूल्यांकन वर्ष तेईस चौबीस हेतु दिशा निर्देश। पत्र में आगे लिखा हुआ है कि अकादमिक सत्र तेईस चौबीस में कक्षा एक से चार एवं छह सात हेतु समस्त शालाओं, शासकीय मान्यता प्राप्त अशासकीय शालाओं, अनुदान प्राप्त शालाओं एवं डाइस कोड प्राप्त मदरसों हेतु अर्धवार्षिक मूल्यांकन संबंधी दिशा निर्देश निम्न अनुसार हैं। पहला बिंदु है अर्धवार्षिक मूल्यांकन आयोजन की तिथि, अवधि और पाठ्यक्रम सीमा। और इसमें शासकीय शालाओं के लिए जो निर्देश हैं सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। समस्त शासकीय प्राथमिक एवं पूर्व माध्यमिक शालाओं में कक्षा चार, छः व सात हेतु अर्धवार्षिक मूल्यांकन का आयोजन दिनांक 9 से 16 अक्टूबर की अवधि में किया जाएगा। कक्षावार एवं विषयवार समय सारणी परिशिष्ट एक में संलग्न है। पत्र के बाद हम इस समय सारणी को भी आपके साथ शेयर करेंगे। पत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपलोड है, आप वहां से डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। बिंदु क्रमांक दो, अर्धवार्षिक मूल्यांकन तीस सितंबर तेईस तक पढ़ाई गई पठन पाठन सामग्री के आधार पर rajyashikshakendra द्वारा निर्मित कराए गए प्रश्न पत्र के द्वारा किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं अशासकीय शालाओं की। शासकीय मान्यता प्राप्त अशासकीय शालाओं, अनुदान प्राप्त शालाओं एवं डाइस कोड प्राप्त मदरसों में अर्धवार्षिक मूल्यांकन हेतु कक्षावार एवं विषयवार प्रश्न पत्रों का निर्माण 30 सितंबर 23 तक पढ़ाई गई पठन सामग्री के आधार पर किया जाए। यहाँ यह स्पष्ट किया जाता है कि इन शालाओं में अर्धवार्षिक मूल्यांकन के प्रश्न पत्र शाला स्तर पर ही निर्मित किए जाएंगे। प्रश्न पत्रों के निर्माण हेतु ब्लूप्रिंट परिशिष्ट दो अनुसार रहेंगे। परिशिष्ट दो है, इस पत्र में संलग्न है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। कक्षा एक से चार और छह से सात में अर्धवार्षिक मूल्यांकन का आयोजन इन शालाओं द्वारा अपनी सुविधा के अनुसार कराया जा सकता है। दूसरे बिंदु में दिया है प्रश्न पत्र का स्वरूप और यहाँ पर कक्षा एक, दो और तीन के लिए जो निर्देश हैं वो आप देख लीजिए। एफ एल एन अंतर्गत कक्षा एक, दो में विभिन्न विषयों हिंदी, गणित व अंग्रेजी एवं कक्षा तीन में विभिन्न विषयों हिंदी, गणित, अंग्रेजी व पर्यावरण में आवधिक आकलन यानी सप्ताह दस, बीस, तीस का प्रावधान है। समस्त शासकीय शालाओं में कक्षा एक, दो, तीन हेतु एफ एल एन आधारित आवधिक आकलन अभ्यास पुस्तिका व शिक्षक संदर्शिका अनुसार विषयवार किया जाए।
इन कक्षाओं में पृथक से अर्धवार्षिक मूल्यांकन नहीं किया जाए। आकलन की यह प्रक्रिया 9 से 16 अक्टूबर की समय सीमा में ही संपादित हो, यह भी आवश्यक नहीं है, परंतु अक्टूबर माह में प्रक्रिया संपादित कर ली जाए। बिंदु क्रमांक दो दशमलव एक दशमलव दो, शासकीय शालाओं में कक्षा एक, दो व तीन में विद्यार्थियों के आकलन के लिए हिंदी, गणित, अंग्रेजी व पर्यावरण विषयों हेतु राज्य द्वारा पृथक से कोई प्रश्न पत्र प्रदाय नहीं किए जाएंगे। शिक्षकों हेतु कक्षा एक, दो, तीन में शिक्षक मार्गदर्शिका जो संशोधित सत्र तेईस चौबीस वाली है में मूल्यांकन टूल एवं निर्देश दिए गए हैं, जिसके आधार पर विषयवार आवधिक मूल्यांकन की प्रक्रिया की जाए। अब हम बात कर लेते हैं कक्षा चार, छः और सात की। लिखा हुआ है कि वर्तमान सत्र से समस्त शासकीय शालाओं में प्रश्न पत्र का स्वरूप गत वर्ष की भांति प्रश्न पत्र सह उत्तर पुस्तिका के रूप में नहीं होगा, अपितु प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिका पृथक पृथक रहेगी। उत्तर पुस्तिका rajyashikshakendra स्तर से प्रिंट कराकर मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम के संभागीय डिपो के माध्यम से जिलों को उपलब्ध कराई जाएगी। कक्षा चार, छह और सात हेतु कक्षावार एवं विषयवार प्रश्नों का विवरण एवं अंक विभाजन की योजना समान है। अब हम देख लेते हैं प्रश्न पत्र का प्रारूप क्या होगा। यहाँ पर बहुविकल्पीय पांच प्रश्न आएंगे जो कि एक एक अंक के होंगे। इस तरह से कुल पांच अंक हो जाएंगे। रिक्त स्थान की पूर्ति के पांच प्रश्न आएंगे जो एक अंक के होंगे। इस तरह से कुल पांच अंक इस तरह के प्रश्नों के लिए होंगे। अति लघु उत्तरीय छह प्रश्न दो अंक के और इस तरह से बारह अंक हो गए। लघु उत्तरीय छह प्रश्न तीन अंक के अठारह अंक हो गए और दीर्घ उत्तरीय चार प्रश्न आएंगे पांच अंक के और कुल बीस अंक हो गए। इस तरह से कुल छब्बीस प्रश्न आएंगे और पूर्णांक होगा वो होगा साठ अंक का। और आइए अब देख लेते हैं समय सारणी। प्राथमिक स्तर के प्रश्न पत्र शुरू होंगे नौ अक्टूबर से और ये चलेंगे तेरह अक्टूबर तक। कक्षा चार और पाँच दोनों के लिए समय सारणी बिल्कुल एक सी है। नौ तारीख को प्रथम भाषा का प्रश्न पत्र होगा, दस तारीख को गणित अथवा संगीत का पेपर होगा, ग्यारह तारीख यानी बुधवार को द्वितीय भाषा अंग्रेजी अथवा हिंदी जिनकी प्रथम भाषा अंग्रेजी है। बारह तारीख को पर्यावरण अध्ययन का पेपर होगा दोनों ही कक्षाओं के लिए। तेरह तारीख को अतिरिक्त भाषा का प्रश्न पत्र होगा और इसी प्रश्न पत्र के साथ में कक्षा चार और पाँच की परीक्षाएं संपन्न हो जाएंगी। बात कर लेते हैं माध्यमिक स्तर की छह, सात और आठ की। नौ तारीख यानी सोमवार को कक्षा छह, सात और आठ तीनों कक्षाओं के लिए प्रथम भाषा का प्रश्न पत्र होगा। दस तारीख को गणित अथवा संगीत जो कि दृष्टिबाधित बच्चों के लिए होगा उसका प्रश्न पत्र होगा और ये भी कक्षा छह, सात, आठ तीनों के लिए होगा।
ग्यारह तारीख को द्वितीय भाषा का प्रश्न पत्र होगा। बारह तारीख को विज्ञान का होगा तीनों ही कक्षाओं के लिए। तेरह तारीख को तृतीय भाषा और सोलह तारीख को सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र होगा और इसी प्रश्न पत्र के साथ माध्यमिक स्तर की परीक्षाएँ भी पूर्ण हो जाएँगी। कक्षा चार और पाँच के लिए जो समय है वो है प्रातः दस बजे से साढ़े बारह बजे तक का और कक्षा छः सात आठ के लिए जो समय है वो है दोपहर दो बजे से चार बजकर तीस मिनट तक का। पूरा पत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपलोड है, आप वहाँ से निकाल कर पढ़ सकते हैं और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।